अब हम कृषि की अगली पद्धति रोपण कृषि या बागाती कृषि के विषय पर चर्चा करते हैं। अब चूँकि नाम से ही स्पष्ट है रोपण कृषि या बागाती कृषि, बागान लगाकर ये कृषि कार्य जो है वो किया जाता है। तो इसका उद्देश्य भी हम समझ पा रहे होंगे क्योंकि पहले हमने देखा था गहन निर्वाह कृषि या जीवन निर्वाह कृषि, तो वो जीवन यापन के उद्देश्य से जो है वो किए जाते थे। लेकिन इस कृषि का प्रमुख उद्देश्य जो है वो व्यापार होता है, मतलब व्यापार करने, निर्यात करने के उद्देश्य से ही ये कृषि कार्य जो है वो किए जाते हैं। क्योंकि प्रमुख रूप से यदि हम फसलों की बात करें तो चाय है, कोको है, रबड़ है, कपास, केला या अनानास की जब हम बात कर रहे हैं तो ये जो हम कहें फसलें हैं, ये हम अपने उपयोग के लिए तो उसका उत्पादन नहीं करेंगे। नेचुरली है कि जब हम इसका उत्पादन करेंगे तो हम इसे निर्यात करेंगे या बाजार में बेचेंगे, और जब हम बाजार में बेचेंगे तो इससे हमें मुद्रा या पैसे जो है वो आय जो है वो प्राप्त होगी। तो इन इस कृषि की विशेषताओं के बारे में जब हम चर्चा करते हैं तो देखते हैं कि पहला तो <clears throat> ये प्रमुख रूप से व्यापारिक कृषि है और दूसरा इसमें उगाई जाने वाली प्रमुख फसलें हैं तो बाजरा हो गया, जौ हो गया, चाय, कॉफ़ी, कोको है, अनानास है, कपास और गन्ना, ये प्रमुख रूप से फसलें इसके अंतर्गत उगाई जाती हैं और इसका उद्देश्य ही होता है निर्यात करना या बेचना, बाजार में बेचना। अब चूँकि ये व्यापार के उद्देश्य से की जा रही है, मतलब है कि हमें इसको बहुत वृहद स्तर पर, बड़े पैमाने पर करना होगा, तभी तो उससे अधिक उत्पादन प्राप्त होगी और हम इसे निर्यात करेंगे। तो इसकी दूसरी विशेषता है कि इसमें जो बागान है उसका साइज बहुत बड़ा होता है, बागान का आकार बड़ा होता है और इसमें चूँकि विशेषीकरण हमें प्राप्त करना है या विशेषीकृत कृषि होता है कि कोई एक फसल लगाई जा रही है उसका मैक्सिमम प्रोडक्शन हमको मिले, तो इसलिए इसमें एक ही फसल जो है, एक बागान में एक ही फसल जो है वो अधिकतर बोई जाती है। फिर चूँकि बागाती कृषि है, रोपण कृषि है या व्यापार के उद्देश्य से की जा रही है तो हमें बहुत बड़ी मात्रा में पूंजी की भी आवश्यकता होगी। पूंजी हम लगाएंगे, पूंजी किस लिए लगाएंगे? उसके लिए मैक्सिमम प्रोडक्शन, चाहे हम फर्टिलाइज़र की बात करें या कृषि अलग-अलग नवीनतम उपकरणों की बात करें, इन सभी का जब प्रयोग किया जाएगा तभी तो हमें मैक्सिमम प्रोडक्शन मिलेगा।
तो इसलिए हाँ, इसकी अगली विशेषता है कि इस प्रकार की कृषि में अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है। और वो क्यों होती है? आ, जो टेक्नोलॉजी है या आ, हम जिस भी हाई टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहे हैं, उच्चतम तकनीकी या जो कृषि की विधियाँ अपनाई जाएगी उसमें वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग करके हम उसमें अधिक से अधिक उत्पादन प्राप्त करने की कोशिश करते हैं। और इसके साथ ही हम देखते होंगे कि आप चाय के बागान, यहाँ पर आपके सामने दिख रहा होगा, चाय के बागान में कुछ महिलाएँ जो है वो काम कर रही हैं। कहवे के बागान में भी आपको काम करती हुई महिलाएँ दिख रही होंगी। तो ये जो बागाती कृषि है, आ, इसमें जैसे हमने एग्जाम्पल लिया चाय या कहवा, तो चाय की पत्तियाँ चूँकि बहुत कोमल होती हैं, इसलिए जो इसमें जिनको विशेषीकरण प्राप्त है, हर कोई इस काम को नहीं कर सकता। तो पूंजी की आवश्यकता होती है क्योंकि हम टेक्नोलॉजी का प्रयोग कर रहे हैं, आधु-, आधुनिकतम जो वैज्ञानिक विधि है उसका प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ हमें अधिक, अधिक से अधिक श्रम की भी आवश्यकता होती है। अब इसमें परिवहन व्यवस्था भी जो है वो काफ़ी विकसित होनी चाहिए, क्योंकि हमने बताया कि व्यापार के उद्देश्य से की जा रही है, तो जो भी प्रोडक्शन होगा, इस प्रोडक्शन को, इस उत्पादन को हमें बाजार तक पहुंचाना होगा। बाजार में हम बेचेंगे तभी तो हमें आय प्राप्त होगी। तो इसके लिए आ, अच्छी एक विकसित परिवहन व्यवस्था की आवश्यकता होती है। और साथ ही बाजार में बेचने के अलावा कि ये जो सामान है, जो हमारा उत्पादन है, वो खराब ना हो जाए, इसलिए भी हमें उद्योगों तक या बाजार तक उसे पहुंचाना होगा। आपको ध्यान में होगा कि हमने बात की थी गन्ने के उत्पादन के विषय में, तो हमने देखा था कि गन्ने को उसी स्थान पर उसका उत्पादन अधिक किया जाता है जहां पर उसे लगभग एक से दो दिन के अंतराल तक उसे कारखाने तक पहुंचा दिया जाए, क्योंकि फिर उसका रस जो है अधिक दिन तक यदि हम उसे रखेंगे तो उसके रस, रस जो है वो सूख जाते हैं। तो यही कारण है कि ये जल्दी खराब ना होने पाए, ताकि उसे मार्केट या संबंधित उद्योग या कारखाने तक पहुंचा दिया जाए, और इसके लिए हमें एक अच्छी विकसित परिवहन व्यवस्था की आवश्यकता होती है। हम देखते हैं कि जितने भी यूरोपीय और अमेरिकी लोग थे, इन्होंने जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र या उष्णकटिबंध में स्थित जो देश हैं वहाँ पर अपने उपनिवेश जो हैं वो स्थापित कर लिए थे। औपनिवेशिक जो राज्य है वो उनका चलता था, और तभी इन्होंने जो अलग-अलग देश हैं वहाँ पर अपने बागान जो हैं वो स्थापित किए। और इसी कड़ी में हम देखते हैं जैसे फ्रांस है, फ्रांस ने पश्चिमी अफ्रीका में कॉफ़ी और कोको के बागान लगवाए।
स्पेन और संयुक्त राज्य अमेरिका या यूएसए ने फिलीपाइंस में नारियल और गन्ने के बागान लगवाए। ब्रिटेन ने भारत और श्रीलंका में चाय के बागान लगवाए और ब्रिटेन ने ही मलेशिया में रबड़ के बागान जो है वो स्थापित करवाए। अब ये हम देखते हैं कि जो ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागान लगाए जाते हैं या कॉफ़ी के जो बागान होते हैं, वहाँ पर उसे फेजेंडा के नाम से जाना जाता है। और ये फेजेंडा या जो कॉफ़ी के बागान होते हैं, इसमें जो यूरोपवासी हैं उनका पूर्ण नियंत्रण है। तो आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। छोटे प्रश्न के हिसाब से आपसे पूछा जा सकता है कि ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागान को किस नाम से पुकारा जाता है, तो आपका उत्तर होगा फजेंडा। और भी जो मैंने अभी बताया आपको कि कहाँ पर किस देश ने उपनिवेश स्थापित करके ये जो अलग-अलग फसलों के बागान लगाए हैं, ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। अब हम अगली कृषि पद्धति डेयरी कृषि या डेयरी फार्मिंग के पर चर्चा करते हैं। डेयरी फार्मिंग जैसा नाम से ही स्पष्ट है, डेयरी फार्मिंग जब हम करेंगे मतलब दूध उत्पाद जो है, दूध से बने अलग-अलग जो प्रोडक्ट उत्पाद होते हैं, उस उद्देश्य से या उन उत्पादों को प्राप्त करने के उद्देश्य से ही ये कृषि कार्य जो है वो किया जाएगा। इसकी आ, हम देखें कि क्या अर्थ है डेयरी कृषि हम किसे कहेंगे, तो इसमें हम देखते हैं कि इस आ, जो विशेष प्रकार की ये कृषि है, इसमें आ, जो पशुओं को पाला जाता है, जितने भी पशु पाले जाते हैं उन पशुओं को दूध का उत्पादन या दूध प्राप्त करने के लिए ही पाला जाता है। अब विशेषताएं क्या-क्या हैं, तो हम देखें कि इसमें जो पशु पाले जाते हैं दूध प्राप्त करने के लिए, उन पशुओं के स्वास्थ्य पर, प्रजनन पर और उसमें जो नस्ल, नस्ल सुधार का कार्य होता है, इस पर विशेष ध्यान दिया जाता है डेयरी कृषि में। अब चूँकि हम नस्ल सुधार का कार्य करेंगे पशुओं पर या प्रजनन और उनके स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देंगे, तो नेचुरली है कि हमें अधिक पूंजी की आवश्यकता होगी। तो इस कृषि में भी अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है, और वो इसलिए कि जब पशुओं को पाला जाएगा तो पशुओं के रहने के लिए भी एक आवास या छप्पर की व्यवस्था जो है वो की जाएगी। तो उनके आवास बनाने के लिए, उनके खाने के लिए चारे की व्यवस्था करनी पड़ेगी और साथ ही साथ जो दूध आदि निकाले जाएंगे उसके लिए भी विशेष यंत्र की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो इन सभी के लिए पूंजी जो है वो आवश्यक होती है।
अब हम देखते हैं कि श्रम, श्रम की भी आवश्यकता होती है डेयरी फार्मिंग में। वो इसलिए कि पशुओं को चराया जाता है, पशुओं को चराने के लिए, पशुओं से दूध निकालने के लिए, और ये श्रम जो है वो कुछ महीने ही नहीं, जैसे कि हम देखते हैं कि और भी जो फसलों का उत्पादन करते हैं हम अलग-अलग प्रकार की कृषि में, तो तीन, आ, तीन से चार महीने लगभग हमको श्रम की आवश्यकता होती है और शेष महीने जो है वो, आ, श्रमिक, आ, यदि दूसरी फसल या दोहरी फसल नहीं ली जा रही है तो वो, आ, आ, मतलब फ्री हो जाते हैं, उनको कार्य करने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जहाँ पर भी ये डेयरी कृषि की जाती है, डेयरी फार्मिंग होता है, वहाँ पर वर्ष भर श्रम की आवश्यकता होती है, श्रमिकों की आवश्यकता होती है, क्योंकि पशुओं को वर्ष भर चराया जाएगा और चूँकि उनको पाला जा रहा है तो उनसे दूध निकालने का कार्य भी वर्ष भर चलेगा। अब हम देखते हैं कि, चूँकि जिन क्षेत्रों में भी जो बाजार है, जिन औद्योगिक केंद्रों या जिन नगरीय केंद्रों के समीप ही ये, इस प्रकार की जो कृषि है वो की जाती है, क्योंकि नगरीय क्षेत्र में भी हम देखते हैं दूध और दूध से बने जितने भी प्रोडक्ट हैं उनकी बहुत अच्छी डिमांड होती है। और जो उद्योग है जहाँ पर पनीर बनाया जाएगा या हम कहें कि दूध से अलग-अलग प्रोडक्ट जो हैं वो बनाए जाएंगे, चाहे हम खोए की बात करें, दही की बात करें, श्रीखंड की बात करें, ये सभी चीज़ें जो हैं तो इन कारणों से हम देखेंगे कि ये कृषि जो है वो नगरों के समीप या औद्योगिक केंद्रों के समीप ही स्थापित किए जाते हैं या ये कृषि कार्य किया जाता है। अब इनके संग्रहण के लिए विकसित जो है परिवहन की व्यवस्था होनी चाहिए। इस कृषि कार्य में संग्रहण की भी आवश्यकता होती है और संग्रहण इस प्रकार से कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं, ये उत्पाद जो हैं वो ख़राब, जल्दी से ख़राब ना होने पाए, तो इसके लिए विकसित परिवहन या यातायात की सुविधा तो चाहिए ही। हम देखते हैं कि जितने भी यूरोपीय और अमेरिकी लोग थे, इन्होंने जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र या उष्णकटिबंध में स्थित जो देश हैं वहाँ पर अपने उपनिवेश जो हैं वो स्थापित कर लिए थे। औपनिवेशिक जो राज्य है वो उनका चलता था और तभी इन्होंने जो अलग-अलग देश हैं वहाँ पर अपने बागान जो हैं वो स्थापित किए। और इसी कड़ी में हम देखते हैं जैसे फ्रांस है, फ्रांस ने पश्चिमी अफ्रीका में कॉफ़ी और कोको के बागान लगवाए। स्पेन और संयुक्त राज्य अमेरिका या यूएसए ने फिलीपाइंस में नारियल और गन्ने के बागान लगवाए। ब्रिटेन ने भारत और श्रीलंका में चाय के बागान लगवाए और ब्रिटेन ने ही मलेशिया में रबड़ के बागान जो है वो स्थापित करवाए।
अब ये हम देखते हैं कि जो ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागान लगाए जाते हैं या कॉफ़ी के जो बागान होते हैं, वहाँ पर उसे फेजेंडा के नाम से जाना जाता है। और ये फेजेंडा या जो कॉफ़ी के बागान होते हैं, इसमें जो यूरोपवासी हैं उनका पूर्ण नियंत्रण है। तो आपके बोर्ड परीक्षा के हिसाब से ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। छोटे प्रश्न के हिसाब से आपसे पूछा जा सकता है कि ब्राज़ील में कॉफ़ी के बागान को किस नाम से पुकारा जाता है, तो आपका उत्तर होगा फजेंडा। और भी जो मैंने अभी बताया आपको कि कहाँ पर किस देश ने उपनिवेश स्थापित करके ये जो अलग-अलग फसलों के बागान लगाए हैं, ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए। अब हम अगली कृषि पद्धति डेयरी कृषि या डेयरी फार्मिंग के पर चर्चा करते हैं। डेयरी फार्मिंग जैसा नाम से ही स्पष्ट है, डेयरी फार्मिंग जब हम करेंगे मतलब दूध उत्पाद जो है, दूध से बने अलग-अलग जो प्रोडक्ट उत्पाद होते हैं, उस उद्देश्य से या उन उत्पादों को प्राप्त करने के उद्देश्य से ही ये कृषि कार्य जो है वो किया जाएगा। इसकी आ, हम देखें कि क्या अर्थ है डेयरी कृषि हम किसे कहेंगे, तो इसमें हम देखते हैं कि इस आ, जो विशेष प्रकार की ये कृषि है, इसमें आ, जो पशुओं को पाला जाता है, जितने भी पशु पाले जाते हैं उन पशुओं को दूध का उत्पादन या दूध प्राप्त करने के लिए ही पाला जाता है। अब विशेषताएं क्या-क्या हैं, तो हम देखें कि इसमें जो पशु पाले जाते हैं दूध प्राप्त करने के लिए, उन पशुओं के स्वास्थ्य पर, प्रजनन पर और उसमें जो नस्ल, नस्ल सुधार का कार्य होता है, इस पर विशेष ध्यान दिया जाता है डेयरी कृषि में। अब चूँकि हम नस्ल सुधार का कार्य करेंगे पशुओं पर या प्रजनन और उनके स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान देंगे, तो नेचुरली है कि हमें अधिक पूंजी की आवश्यकता होगी। तो इस कृषि में भी अधिक पूंजी की आवश्यकता होती है, और वो इसलिए कि जब पशुओं को पाला जाएगा तो पशुओं के रहने के लिए भी एक आवास या छप्पर की व्यवस्था जो है वो की जाएगी। तो उनके आवास बनाने के लिए, उनके खाने के लिए चारे की व्यवस्था करनी पड़ेगी और साथ ही साथ जो दूध आदि निकाले जाएंगे उसके लिए भी विशेष यंत्र की व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो इन सभी के लिए पूंजी जो है वो आवश्यक होती है। अब हम देखते हैं कि श्रम, श्रम की भी आवश्यकता होती है डेयरी फार्मिंग में। वो इसलिए कि पशुओं को चराया जाता है, पशुओं को चराने के लिए, पशुओं से दूध निकालने के लिए और ये श्रम जो है वो कुछ महीने ही नहीं, जैसे कि हम देखते हैं कि और भी जो फसलों का उत्पादन करते हैं हम अलग-अलग प्रकार की कृषि में, तो तीन, आ, तीन से चार महीने लगभग हमको श्रम की आवश्यकता होती है और शेष महीने जो है वो श्रमिक यदि दूसरी फसल या दोहरी फसल नहीं ली जा रही है तो वो आ, आ, मतलब फ्री हो जाते हैं, उनको कार्य करने की आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जहाँ पर भी ये डेयरी कृषि की जाती है, डेयरी फार्मिंग होता है, वहाँ पर वर्ष भर श्रम की आवश्यकता होती है, श्रमिकों की आवश्यकता होती है, क्योंकि पशुओं को वर्ष भर चराया जाएगा और चूँकि उनको पाला जा रहा है तो उनसे दूध निकालने का कार्य भी वर्ष भर चलेगा। अब हम देखते हैं कि चूँकि जिन क्षेत्रों में भी जो बाजार है, जिन औद्योगिक केंद्रों या जिन नगरीय केंद्रों के समीप ही ये इस प्रकार की जो कृषि है वो की जाती है, क्योंकि नगरीय क्षेत्र में भी हम देखते हैं दूध और दूध से बने जितने भी प्रोडक्ट हैं उनकी बहुत अच्छी डिमांड होती है। और जो उद्योग है जहाँ पर पनीर बनाया जाएगा या हम कहें कि दूध से अलग-अलग प्रोडक्ट जो हैं वो बनाए जाएंगे, चाहे हम खोए की बात करें, दही की बात करें, श्रीखंड की बात करें, ये सभी चीज़ें जो हैं तो इन कारणों से हम देखेंगे कि ये कृषि जो है वो नगरों के समीप या औद्योगिक केंद्रों के समीप ही स्थापित किए जाते हैं या ये कृषि कार्य किया जाता है। अब इनके संग्रहण के लिए विकसित जो है परिवहन की व्यवस्था होनी चाहिए। इस कृषि कार्य में संग्रहण की भी आवश्यकता होती है और संग्रहण इस प्रकार से कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं, ये उत्पाद जो हैं वो खराब, जल्दी से खराब ना होने पाए, तो इसके लिए विकसित परिवहन या यातायात की सुविधा तो चाहिए ही, और ऐसी यातायात की सुविधा चाहिए जो ऐसी यातायात की सुविधा चाहिए जो वातानुकूलित हो, मतलब वातानुकूलित यातायात के माध्यम से जब इनका परिवहन किया जाएगा तो इनके खराब होने का, इन उत्पादों के खराब होने का डर नहीं रहेगा और लंबी दूरी तक भी इन्हें ले जाया जा सकता है। तो यातायात का साधन, प्रशीतक या पाश्चुरीकरण की सुविधा जो है वो इस कृषि के लिए बहुत ही आवश्यक होती है, क्योंकि इसे लंबे समय तक संग्रहण जो है वो किया जा सकता है। अब किन-किन क्षेत्रों में ये कृषि कार्य किया जाता है तो हम देखें प्रमुख रूप से उत्तर पश्चिमी यूरोप, इसके साथ ही साथ जो कनाडा है, न्यूजीलैंड है और दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के साथ तस्मानिया में डेयरी कृषि या डेयरी फार्मिंग जो है वो की जाती है।
अब ये हो गई डेयरी कृषि की बात। अब इसके बाद हम अगली कृषि पद्धति भूमध्य सागरीय कृषि के विषय पर बात करते हैं। तो नाम से ही स्पष्ट है, भूमध्य सागरीय कृषि मतलब इस कृषि, ऐसी कृषि या हम ये कहें कि भूमध्य सागर, भूमध्य सागर आपको नजर आ रहा होगा, इसके आसपास के देशों में या क्षेत्रों में जहाँ पर ये कृषि कार्य किया जाता है तो इसी नाम पर, भूमध्य सागर के नाम पर ही आ, इस कृषि पद्धति का नामकरण किया गया है भूमध्य सागरीय कृषि। अब हम ये देखते हैं कि आ, ये एक कृषि का विशेष प्रकार है और आ, यहाँ की हम विशेषता कह सकते हैं या खास बात ये होती है कि इस प्रकार की कृषि में खट्टे फलों का उत्पादन या रसीले फलों का उत्पादन ही किया जाता है। खट्टे और रसीले फलों के उत्पादन के लिए भूमध्य सागरीय कृषि जो है वो विश्व प्रसिद्ध है। और विशेष रूप से हम देखेंगे कि जो अंगूर की खेती है वो भूमध्य सागरीय कृषि की एक प्रमुख विशेषता हम कह सकते हैं। और इस अंगूर की कृषि में हम देखें कि जो अच्छे किस्म के अंगूर होते हैं उनसे शराब बनाई जाती है और जो थोड़े निम्न कोटि के या निम्न किस्म के अंगूर होते हैं उनसे मुनक्का या किशमिश का किशमिश जो है वो बनाया जाता है। और इस प्रकार की कृषि वाले क्षेत्र या देशों में जब गर्मी का सीज़न होता है तो यहाँ पर अंजीर और जैतून की खेती की जाती है। और शीत ऋतु में हम देखेंगे कि यूरोप और यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका में फलों और सब्जियों की मांग होती है, तब इस क्षेत्र में इन क्षेत्रों को इसी कृषि कृषि क्षेत्र वाले या कृषि पद्धति वाले क्षेत्रों से इसकी आपूर्ति जो है वो की जाती है। भूमध्य सागरीय कृषि वाले क्षेत्र में गर्मी के मौसम में अंजीर व जैतून की कृषि की जाती है और शीत ऋतु में हम देखेंगे कि विशेष रूप से जब यूरोप और संयुक्त राज्य अमेरिका के देशों में फलों और सब्जियों की डिमांड होती है, आवश्यकता होती है, तब इसी भूमध्य सागरीय कृषि वाले क्षेत्र से ही इन क्षेत्रों को फलों और सब्जियों की आपूर्ति की जाती है।